ओम नमः शिवाय दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और आज आप सभी के सामने मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करने के लिए आया हूँ। वो टॉपिक है आपके बच्चों की जान बचाना। देखिए, मैं बिल्कुल सही बात करने लग रहा हूँ। अगर आप सभी अपने बच्चों की और अपनी लाइफ बचाना चाहते हो तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिएगा। तो मैं आज डिस्कशन करने के लिए आया हूँ कोरोना 4th wave के बारे में। देखिए, इस वीडियो में जहाँ पर भी आप समझ जाइए इस वायरस को, कोरोना वायरस को मैं करीना वायरस कहूँगा और वैक्सीन को मैं क्वैक्सीन कहूँगा। ऐसा मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि अगर डायरेक्टली मैं उन वर्ड्स का प्रयोग करूँगा तो मेरा चैनल डिलीट हो जाएगा और वीडियो को भी रिमूव कर दिया जाएगा। तो आप इस बात को समझिएगा। देखिए, जैसे कि करीना वायरस की 4th wave आने लग रही है और 4th wave आने की वजह से धीरे धीरे करके केसेस को भी बढ़ता हुआ दिखाया जा रहा है। तो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि कैसे आप इस करीना 4th wave को टैकल कर सकते हो, कैसे घर में खुद को, अगर आपको करीना वायरस हो गया तो कैसे उसको घर में खुद से ठीक कर सकते हो। तो पहले इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले और ट्रीटमेंट को बताने से पहले मेरे मन में कुछ क्वेश्चंस हैं, मैं चाहता हूं आप भी उन क्वेश्चंस को पूछिए। पहला क्वेश्चन है कि वाई क्वैक्सीन एंड मास्क, ठीक है, ऐसा क्या प्रूफ है कि मास्क लगाने से और क्वैक्सीन लगाने से, ठीक है, जो हमारा वायरस है वो बिल्कुल मर जाता है और हम बिल्कुल हेल्दी रहते हैं या वो वायरस हमें नहीं होगा। ऐसा एक भी प्रूफ नहीं है कि एक वैक्सीन और मास्क पहनने से हम इस वायरस से बच जाते हैं। अब तो अलग-अलग डॉक्टर्स ने ये कहना चालू कर दिया है कि आप न्यूज़ में देखोगे कि वैक्सीन काम की नहीं है, वैक्सीन होने के बाद, लगने के बाद भी वायरस हो सकता है, उसके बाद भी आप इन्फेक्टेड हो सकते हो। तो क्या ये एक्सपेरिमेंट नहीं चल रहा लोगों के ऊपर कि उनको सब कुछ करने लग रहे हैं फिर भी उनकी फ्रीडम उनसे छीनने लग रहे हैं? तो पहला मेरा क्वेश्चन ये है कि वाई वैक्सीन एंड मास्क, जब ये चीज़ें काम ही नहीं कर रही, इनसे कुछ फ़ायदा ही नहीं हो रहा, तो लगाने का क्या फ़ायदा? इतना छोटा वायरस जो कि मास्क से भी पास करके नाक में जा सकता है, शरीर के अंदर जा सकता है, तो उसके लिए मास्क क्या काम करेगा? मेरे को तो ये बात समझ में नहीं आती, इतनी छोटी सी बात भी किसी को समझ में नहीं आती। जब एयर हमारे नोज़ में जा सकती है मास्क से पास होके, और तो फिर वो वायरस क्यों नहीं? और फिर दूसरी बात ये है कि चलिए अब मैं एक बार को मान के भी चलते हैं कि वैक्सीन और मास्क इंपॉर्टेंट है, वायरस से बचा लेंगे, लेकिन फिर इन मास्क की वजह से और वैक्सीन की वजह से जो साइड इफेक्ट होने लग रहे हैं, जो लंग्स की दिक्कत आने लग रही है, जो पेशेंट वैक्सीन के साइड इफेक्ट की वजह से मरने लग रहे हैं, उनसे कौन बचाएगा, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? दूसरे नंबर पे मेरा डाउट आता है, ये करीना वायरस बार बार आने लग रहा है, जब इलेक्शन की रैली होती है, ठीक है, तो ये कहाँ चला जाता है? जब लाखों की भीड़ इलेक्शन में इकट्ठी होती है वोट देने के लिए, या फिर जब ये रैली निकाली जाती हैं, तो ये सारे वायरस, ये सारी वेव कहाँ चली जाती हैं? क्या उस टाइम ये वायरस नहीं होता? या जहाँ पर पब्लिक गैदरिंग होती है, किसी की कोई तबीयत ख़राब नहीं होती, उस टाइम ये फिर वायरस कहाँ चला जाता है? तब तो किसी को कोई दिक्कत नहीं होती इलेक्शंस के टाइम पे, लेकिन जैसे ही इलेक्शन शांत हो जाते हैं पता नहीं कहाँ से निकल आता है। एक बात मैं और जानना चाहूँगा, आप अपने आप से इस क्वेश्चन को पूछिएगा, वायरस हर सेकंड हर पल म्यूटेट होता है। आज का वायरस है, अगले सेकंड में कुछ और होगा, अगले दिन कुछ और होगा। ऐसा क्या हो गया इस वायरस की वेव के अंदर कि ये साल साल में म्यूटेट होके दोबारा वापस आने लग रहा है? ये म्यूटेट होने वाली चीज़ होती तो अगले ही पल नया आता। ऐसा नहीं है कि भाई मतलब ये एक साल के अंदर म्यूटेट होएगा। मेरे को तो पर्सनली यही लगता है, पर्सनली लगता है क्या है, मैं तो मानता भी हूँ कि एक सोची समझी साजिश है।
अगले नंबर पे मेरा सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है, ठीक है, आप इस चीज़ को गौर कीजिएगा, वाई टेस्टिंग इंक्रीजेज। हमेशा ऐसा क्यों होता है कि जब भी वेव आने वाली होती है तो उससे पहले टेस्टिंग को इंक्रीज कर दिया जाता है। सब कुछ नॉर्मल चलने लग रहा होता है, सब हेल्दी लाइफ जीने लग रहे होते हैं, नॉर्मली खांसी जुकाम बुखार इन्फ्लुएंजा सभी को होता है, बंदे नॉर्मल दवाई लेके नॉर्मल घर पे काढ़े बना के ठीक होने लग रहे होते हैं, लेकिन एकदम से टेस्टिंग को इंक्रीज कर देते हैं। टेस्टिंग को इंक्रीज करेंगे, उसमें टेस्ट में भी ये ऐसा टेस्ट है, आधी बार पॉजिटिव आधी बार नेगेटिव, ऐसा ये टेस्ट है तो केसेस को भी बढ़ता हुआ दिखा देंगे। मेरे मन में ये डाउट है, जो आप भी ये क्वेश्चन अपने आप से पूछिएगा कि ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों है कि भाई तुम वेव को लाने से पहले तुम टेस्टिंग को इंक्रीज करने लग रहे हो। सारे नॉर्मल लाइफस्टाइल जीने लग रहे हैं, पहले टेस्टिंग को बढ़ा देंगे, टेस्टिंग बढ़ने के बाद केस को बढ़ता हुआ दिखा देंगे, फिर सब कुछ लॉकडाउन लगा देंगे। लॉकडाउन की वजह से जो और जो स्कूल्स बंद होते हैं उनकी वजह से बच्चों की पढ़ाई का, करियर का, जो खाने पीने का नुकसान होने लग रहा है उसकी भरपाई कौन करेगा। तो चलिए आप ज़्यादा लेट करें बिना ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं कि कैसे ट्रीटमेंट किया जा सकता है। मैं आप सबको ये गुड न्यूज़ देना चाह रहा हूँ, साठ हज़ार से ज़्यादा करीना वायरस के पेशेंट से, और छोटे मोटे पेशेंट्स नहीं, इमरजेंसी और क्रोनिक पेशेंट्स से डॉक्टर विश्वरूप सर ने और हमारी टीम ने मिलके बिल्कुल बिना किसी जीरो डेथ के, जीरो साइड इफेक्ट के और जीरो मेडिसिन के घर पे ठीक किए हैं। ठीक है, आप भी उस तरीके से चाहो तो अपना इलाज घर पे कर सकते हो और घर पे खुद से ठीक कर सकते हो। सबसे पहले नंबर पे अगर आपको ज़रा सा भी वायरल इन्फेक्शन का साइन आता है, खांसी, जुकाम, बुखार, ज़रा सा भी सिम्टम आता है तो Heat Protocol कीजिएगा। Heat Protocol कैसे करना है, कैसे उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये चीज़ मैंने पहले ही एक वीडियो बना के उसमें समझा रखी है। उस वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उस वीडियो को देख के अपना Heat Protocol करना सीख सकते हो। अगर आप Heat Protocol पहले साइन या पहला सिम्टम आते ही कर लोगे तो आपको वायरस या आपकी तबीयत खराब होगी ही नहीं। सबसे पहले आपको Heat Protocol फॉलो करना है। Heat Protocol फॉलो करने के बाद अगर आपकी तबीयत ठीक हो जाती है तो आप नेक्स्ट डे से अपना डेली रूटीन में आ सकते हो। अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं हो पाती है तो Heat Protocol को करने के बाद अगले दिन से three step flu diet start कर दीजिएगा। 3 step flu diet में क्या करना है वो मैं अभी आपको समझा रहा हूँ। मैं आपको एक वेट का एग्जांपल लेके दिखाऊंगा कि 60 केजी वेट के पेशेंट को कैसे करना होता है, चाहे बच्चे का या फिर किसी बड़े का जितना वेट है उस वेट के अकॉर्डिंग आप इस फॉर्मूले में रख के इस प्रोटोकॉल को स्टार्ट कर सकते हो। पहले नंबर पे आता है, मान लीजिए डे वन Heat Protocol करने के बाद अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं हुई तो जो नेक्स्ट डे है या उसी दिन से भी आप करना स्टार्ट कर सकते हो। आपका बॉडी वेट डिवाइडेड बाय टेन, मान लीजिए आपका वेट सिक्सटी है तो सिक्सटी डिवाइडेड बाय टेन यानी कि सिक्स ग्लास, छः ग्लास तो नारियल पानी, छः ग्लास संतरे का जूस। ऑल्टरनेटिवली हर घंटे में आपको बारह ग्लास लिक्विड लेना है। कोई इतना ज़्यादा नहीं ले पाए तो वो कम भी ले सकता है, नहीं तो एक ग्लास नारियल पानी पिया उसके एक घंटे बाद एक ग्लास संतरे का, मौसमी का या पाइनएप्पल का जूस ले लीजिए। ऐसे करके आपको बारह ग्लास लिक्विड एक दिन में लेना है पहले दिन के अंदर। ये हो गया आपका डे वन।
दूसरे नंबर पे आपको क्या करना है, बॉडी वेट डिवाइडेड बाय ट्वेंटी। अगर साठ किलो वेट है डिवाइड बाय ट्वेंटी करेंगे तो तीन, यानी कि तीन ग्लास नारियल पानी, तीन ग्लास संतरे का जूस आपको शाम के चार बजे तक लेना है। शाम के चार बजे लेने के बाद दो, उसके बाद इवनिंग में बॉडी वेट इंटू फाइव, साठ किलो वेट है तो इंटू फाइव करेंगे तो तीन सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम टमाटर और खीरा लेना है, डेढ़ सौ ग्राम टमाटर, डेढ़ सौ ग्राम खीरा। ये आपका डे टू का प्रोसेस रहेगा। डे थ्री का प्रोसेस रहेगा बॉडी वेट डिवाइडेड बाय थर्टी, यानी कि साठ डिवाइडेड बाय तीस यानी कि दो, दो ग्लास नारियल पानी, दो ग्लास संतरे का जूस बारह बजे तक आपको लेना है। और दोपहर में बॉडी वेट इंटू फाइव, यानी कि body weight into five, sixty into five, तीन सौ ग्राम सलाद आपको दोपहर को दो बजे के करीब लेनी है। और शाम को आप अपना घर का हल्का खाना खा सकते हो। ये होता है थ्री स्टेप फ्लू डाइट। इसको आप फॉलो करोगे एक बार यानी कि तीन दिन के लिए, तो चाहे आपको किसी भी तरीके का कोई भी वायरस हो रखा हो, इन्फ्लुएंजा हो रखा हो, खांसी जुकाम बुखार, यहाँ तक कि स्मॉल पॉक्स चिकन पॉक्स कुछ भी हो रखा हो, तीन से पंद्रह दिन के अंदर आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। तो पहले तीन दिन तो आपको ये करना है, उसके बाद आपकी तबीयत मोस्ट प्रोबेबली तीन से पाँच दिन में बिल्कुल ठीक हो जाएगी। फिर भी ठीक नहीं होती है तो आप इसी प्रोसेस को, इसी साइकिल को एक बार और रिपीट कर सकते हो, तो छः दिन में आपकी तबीयत बिल्कुल अच्छी हो जाएगी। अब इसके साथ कुछ बातें और ध्यान रखने की है जो मैं आपको इन्फॉर्म करने लग रहा हूँ, उन बातों का खास क्या ध्यान रखिएगा। जब आप इस प्रोटोकॉल को कंप्लीट कर लेते हो तो उसके बाद आपको DIP diet के ऊपर आना है। DIP diet कैसे फॉलो करी जाती है? मॉर्निंग में बारह बजे तक बॉडी वेट इंटू टेन इतने फ्रूट्स खाने हैं, और आफ्टरनून में बॉडी वेट इंटू फाइव इतनी सलाद लेनी है, और इवनिंग में भी बॉडी वेट इंटू फाइव इतनी सलाद लेनी है। सलाद और फ्रूट्स लेने से पहले छोटा छोटा हल्दी का टुकड़ा ले लीजिएगा, कच्ची हल्दी, पाउडर नहीं, ठीक है। आप इसको फॉलो करोगे पंद्रह दिन के अंदर आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि कोई आपको कोरोनिक दिक्कत आई थी, कोई आपको वायरस हुआ था या नहीं हुआ था। फिर जल्दी ठीक होने के लिए आपको कुछ एडिशनल चीज़ें करनी पड़ेंगी जो कि मैं आपको बताने लग रहा हूँ। जैसे ही आप ये थ्री स्टेप फ्लू डाइट को स्टार्ट करोगे, थ्री स्टेप फ्लू डाइट के साथ साथ जो चीज़ें मैं आपको बताने लग रहा हूँ उनको फॉलो करना भी स्टार्ट कर दीजिएगा, ताकि आप और जल्दी रिकवर हो सको। पहले नंबर पर आता है डिकोशन यानी कि काढ़ा लेना। आपको क्या करना है, चार सौ एम एल पानी उबालना है। चार सौ एम एल पानी में तीन से चार काली मिर्च कूट के डाल दीजिएगा, एक लौंग कूट के डाल दीजिएगा, और उसके अंदर दस से बारह तुलसी के पत्ते, एक छोटी सी इलायची उसको छील के कूट के उसके अंदर डाल दीजिएगा, चार ग्राम जिंजर यानी कि छोटा सा अदरक का टुकड़ा कूट के और चार सौ एम एल पानी में डाल दीजिएगा। फिर दो इंच गिलोय यानी कि कम से कम एक उंगली जितनी, ठीक है, दो इंच के करीब गिलोय लेके उसको कूट के इस चार सौ एम एल पानी में डाल दीजिएगा। चार ग्राम हल्दी का टुकड़ा, चार ग्राम हल्दी का टुकड़ा या तो फिर अंगूठे के जितना इतना हल्दी का टुकड़ा, कच्ची हल्दी का टुकड़ा चार सौ एम एल पानी में डाल के उसको अच्छे से बॉईल कीजिएगा। तब तक बॉईल करना है जब तक पानी दो सौ एम एल ना रह जाए, ठीक है। जब पानी दो सौ एम एल रह जाएगा तो इस काढ़े को तीन में तीन बार इस थ्री स्टेप फ्लू डाइट के साथ डे वन से ही दिन में तीन बार आपको ये काढ़ा लेना है।
एक बार मॉर्निंग में, एक बार आफ्टरनून में, एक बार इवनिंग में, ठीक है। आप तीन दिन तक ये काढ़ा लोगे और three step flu diet follow करोगे तो तीन से पंद्रह दिन के अंदर बिल्कुल रिकवर कर जाओगे। आपको हॉस्पिटल में लाखों रुपए लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, करीना की भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तीन से पंद्रह दिन में बिल्कुल ठीक हो जाओगे। पंद्रह दिन में मैक्सिमम बता रहा हूँ, वो भी ऐसे पेशेंट के जो बहुत ज़्यादा क्रॉनिक कंडीशन के हैं, उनके लिए पंद्रह दिन कहने लग रहा हूँ। नाइन्टी परसेंट बंदे तो बिल्कुल तीन दिन में ही ठीक हो जाएंगे, उनको कोई परेशानी या कोई हॉस्पिटल में जाके चेकअप करवाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर ये हो गया डिकॉशन, जो कि आपको इस थ्री स्टेप flu diet के प्रोसेस के साथ में दिन में तीन बार लेना है। इनमें सारी की सारी चीज़ें घर पे बहुत आसानी से मिल जाती है। एक गिलोय को ढूंढने में आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है, लेकिन अगर जल्दी रिकवर होना है तो वो आपको अरेंज करनी पड़ेगी। नेक्स्ट नंबर पे जो एक बड़ी दिक्कत आती है वो होती है सांस लेने की दिक्कत है। मैं आपको एक फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ, आप उस फोटो को देखिए। पोजीशन को कहते हैं prone ventilation पोजीशन। अगर आप इस पोजीशन में लेटोगे तो अगर आपको ब्रीदिंग डिफिकल्टी का आने लग रही है तो वो भी स्टेबल हो जाएगी। हमारे पास ऐसे पेशेंट आए जिनका ऑक्सीजन सैचुरेशन 45% था। ये सोचिए 90 88 से कम होते ही तो वेंटिलेटर पे चढ़ा देते हैं। 45% यानी कि इमरजेंसी के आईसीयू के पेशेंट आए और उसको भी सिर्फ three step flu diet follow करने से, साथ में एक काढ़ा देने से वे घर पे बिल्कुल ठीक हो गए। सिर्फ तीन से पंद्रह दिन में 45% ऑक्सीजन सैचुरेशन के पेशेंट ठीक हुए हैं। सोच के मानिए कितनी मिरेकुलस चीज़ है। prone ventilation है ये थ्री स्टेप flu डाइट आप अगर घर पे फॉलो करोगे तो बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से ठीक हो जाओगे। अगर आप चाहे छोटे हो चाहे बड़े हो, अगर कोई मिल्क फीडिंग वाला बच्चा है, मदर मिल्क सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट होता है। मदर को अच्छी डाइट के ऊपर रखो तो मदर मिल्क से बच्चा अपने आप ठीक हो जाएगा। अगर किसी बच्चे के टीथ आ चुके हैं, वो फ्रूट्स वेजिटेबल्स और इन चीज़ों को खा सकता है, तो उसके वेट के अकॉर्डिंग उसको ये प्रोटोकॉल दीजिएगा, घर पे ही ठीक हो जाएगा, कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरा बस इतना क्वेश्चन है कि ये जो वेव आने लग रही है, जो टेस्टिंग इंक्रीज करके वेव लाई जा रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि एक वैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट्स को छुपाने के लिए लाई जा रही है? कहीं ऐसा तो नहीं कि भाई उससे जो इफेक्ट होता है, बच्चों की तबीयत ख़राब होती है, उसको छुपाने के लिए वेव का नाम ले दिया, आपके बच्चों को कुछ होगा, कुछ तबीयत ख़राब होगी, भगवान ना करे किसी को कुछ हो भी जाए तो ये नाम लगा देंगे करीना वायरस के ऊपर और वैक्सीन के साइड इफ़ेक्ट्स को छुपा लेंगे। तो मेरी बस आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट ये है, अपनी और अपने बच्चों की जान बचाइएगा, इस प्रोसेस को फॉलो करके देखिएगा, आपको हॉस्पिटल में एडमिट होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लाखों रुपए लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, घर पे ही ठीक हो जाओगे। कुछ समझ में ना आए तो मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूछ लीजिएगा या कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। हाँ, मेरे पास डायरेक्टली कॉल मत कीजिएगा। किसी को मेरे से ट्रीटमेंट करवाना हो, कंसल्टेंसी करवानी हो, मेरे गाइडेंस में इलाज करवाना हो तो मेरे को व्हाट्सएप मैसेज करके बता दीजिएगा। Thank you very much, have a nice day. ओम नमः शिवाय।